नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। मित्रों और साथियों, आपका जीवन आपके ही बनाए गए विकल्पों का परिणाम है। आपका जो ये जीवन है ना, आप ही के बनाए गए विकल्पों का परिणाम है। अगर आपको आपका जीवन पसंद नहीं है तो समझ लीजिए कि ये उपयुक्त समय है कि आप अपने जीवन में बेहतर विकल्प चुनें, क्योंकि ये जीवन जो आपका है वो आपके विकल्पों का परिणाम है। इस बात पर ध्यान जरूर दीजिएगा। नमो नारायण। पुनः हूं आपके सामने सुंदर विषय को लेकर। 6 सितंबर 2021 दो महत्वपूर्ण ग्रहों का rashi parivartan. सुख समृद्धि विलासिता के प्रतीक शुक्र अपनी स्वराशि तुला में प्रवेश कर रहे हैं 6 सितंबर 2021 बारह बजकर चालीस मिनट पर। और शास आत्मबल मनोबल के प्रतीक मंगल 6 सितंबर को सिंह राशि से कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। इस विषय को लेकर आपके सामने हूं कि दो महत्वपूर्ण ग्रहों का जो ये rashi parivartan हो रहा है, इसका प्रभाव 12 राशियों पर क्या रहेगा, इसके साथ ही क्या है सावधानियां और क्या है समाधान, ये भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मंगल और शुक्र के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लूं, कहीं आपके काम आ जाए। पुनः आप सुन लीजिए, shukra ka rashi parivartan 6 सितंबर 2021 बारह बजकर चालीस मिनट स्वराशि तुला में प्रवेश करेगा और 2 अक्टूबर 2021 प्रातः नौ बजकर पैंतीस मिनट तक इसी राशि में संचरण करेंगे स्वराशि तुला में। मंगल 6 सितंबर 2021 सुबह तीन बजकर इक्कीस मिनट पर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे और 22 अक्टूबर 2021 तक कन्या राशि में संचरण करेंगे। लगभग 48 से 49 दिन मंगल कन्या राशि में रहेंगे। मित्रों साथियों, शुक्र नैसर्गिक शुभ ग्रह है। शुक्र की दो राशियां हैं, वृषभ और तुला। शुक्र कन्या राशि में नीच का माना जाता है ज्योतिषीय गणनाओं के आधार पर, और मीन राशि में ऊंच के माने जाते हैं। शुक्र सुंदरता, दाम्पत्य सुख, शय्या सुख, सजने संवरने, कवि कविता, नाचना गाना, मोती चांदी सफेद वस्तुओं और जीवन की समृद्धि, विलासिता, चित्रकला का कारक ग्रह शुक्र है। शुक्र संसारिक जीवन यानी वैवाहिक जीवन का प्रतीक ग्रह है। सुख और वैभव और विलासिता बिना शुक्र संभव नहीं है। यदि जातक की जन्म कुंडली में शुक्र उच्च का विराजमान है, स्वराशि में विराजमान है, शुभ ग्रहों से दृष्ट है, शुभ ग्रहों के साथ है, केंद्र त्रिकोण का स्वामी होकर बैठा हुआ है, तब राजयोग कारक स्थिति होकर लाभ देती। व्यक्ति को बहुत ही कम आयु में सुख और समृद्धि की प्राप्ति हो जाती, वैवाहिक जीवन उसका शुरू हो जाता है, दाम्पत्य जीवन बहुत सुखी व्यतीत करता है जिसका शुक्र अनुकूल हो।
ऐसा जातक धन वैभव वाहन से परिपूर्ण होता है, शान शौकत विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करता है। लेकिन निजगत कर्मों की वजह से शुक्र जन्म कुंडली में नीच का विराजमान है, प्रतिकूल भावों में विराजा विराजमान है, प्रतिकूल ग्रहों के साथ है। ऐसी अवस्था में सामाजिक और वैवाहिक और सुख और समृद्धि में तकलीफ आती है। वैवाहिक जीवन को बहुत प्रभावित करता है, सुख और समृद्धि को बहुत प्रभावित करता है शुक्र। कई बार देखा है कि शुक्र अनुकूल नहीं तो विवाह है तो देर से होता है या फिर होता भी नहीं है। पीलिया, नेत्र रोग, मोतियाबंद, काला पानी, यूरिन प्रॉब्लम, पथरी, श्वास और कफ, मधुमेह, एक्जिमा, इस तरह के रोग शुक्र के प्रतिकूल नहीं होने की वजह से होते हैं। ये शुक्र के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपके लिए थी। अब मैं मंगल की बात करता हूं। मंगल शास्त्र और आत्मबल का प्रतीक है। आक्रामक माना गया है ज्योतिष में मंगल को बहुत। भौम कहते हैं, पृथ्वी पुत्र भी कहते हैं मंगल को, भूमि पुत्र भी कहते हैं। मंगल ग्रह का संबंध हनुमान जी से है, इसलिए मंगलवार दिन हनुमान जी के पूजा का विधान भी है। ज्योतिष में मंगल को बहुत आक्रामक माना, बहुत आक्रामक। इन्हें ऊर्जा का भाई, भूमि, सास, शक्ति, पराक्रम, शौर्य का कारक माना है। मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है। मकर राशि में ऊंच के और कर्क राशि में नीच के होते हैं मंगल। कहते हैं कि मूंगा धारण करने से अच्छा माना जाता है। लाल रंग मंगल का प्रतिनिधित्व करते हैं। शरीर के अंगों में मंगल ग्रह को नेत्रों का कारक भी माना गया है। यदि लगन चौथा भाव, सप्तम भाव, अष्टम भाव, द्वादश भाव में मंगल विराजमान है, कई बार ये कहा गया कि मांगलिक योग बनता है और इसे अच्छा नहीं माना गया, ऐसा ज्योतिषीय गणनाएं हैं। जन्म कुंडली में मंगल यदि बली हो, जातक ऊर्जावान और निडर रहेगा। निर्बल मंगल दुर्घटनाओं का संकेत और कर्जों की स्थिति पैदा करता है। यदि बली मंगल है, उच्च का मंगल है, शुभ मंगल है, तो सेना, police, property, sports, electronic, electric, इस सभी कार्य में बहुत सफलता मिलती है। निर्बल मंगल इन्फेक्शन का, ब्लड इन्फेक्शन, उच्च रक्तचाप, नीच रक्तचाप, जो लो बीपी और हाई बीपी है, इसका भी कारक बनता है मंगल। तो ये मंगल है और ये दो प्रमुख ग्रह 6 सितंबर 2021 को एक साथ rashi parivartan करते हैं। शुक्र स्वराशि तुला में और मंगल कन्या राशि में प्रवेश कर रहे हैं। और कन्या राशि का स्वामी बुध है और कहा जाता है कि बुध और मंगल की इतनी मित्रता नहीं, अच्छा नहीं माना गया। तो इन दोनों ग्रहों का rashi parivartan 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालेगा, इस विषय को लेकर आपके सामने हूं। और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए मंगल लग्न और अष्टम भाव का स्वामी होकर छठे भाव कन्या राशि में गोचर करेगा और इसके साथ शुक्र दूसरे और सप्तम भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में सप्तम भाव से गोचर करेगा। मंगल और शुक्र दोनों आपस में द्विद्वादश संबंध है।
शुक्र और मंगल के इस rashi parivartan से मेष राशि वालों के लिए समय सफलता का संकेत दे रहा है। साहस और उत्साह में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास मजबूत होगा, सकारात्मक सोच के साथ साथ कार्य कुशल और कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, क्योंकि शुक्र आपका इस समय स्वराशि में गोचर करेगा और सामाजिक सुयश में बढ़ोतरी होगी, कारोबारी स्थिति अनुकूल रहेगी, व्यवसाय में लाभ मिलेगा और बिगड़े हुए काम बनेंगे। अकारण लोगों का विरोध समाप्त होगा और मनोनुकूल धन की प्राप्ति होगी। यदि आप स्वयं कोई व्यवसाय करना चाहते हैं तो पूर्णता शुक्र आपको अच्छा संकेत दे रहा है। कदम आगे बढ़ाए, सफलता मिलेगी। नौकरी में यदि आप हैं तो समय सुधार का संकेत दे रहा है। कार्यक्षेत्र में वातावरण में उत्साह वृद्धि करेगा, सहकर्मियों का मनोनुकूल सहयोग प्राप्त होगा और आपको वाहवाही मिलेगी। ये समय वैवाहिक दृष्टिकोण से मनोनुकूल और बेहतर बदलाव का संकेत दे रहा है। जीवन साथी छोटे मोटे मुद्दे विवाद नहीं करें, जीवन साथी के साथ समझौता नीति अपनाएं, समय अच्छा संकेत दे रहा है। पारिवारिक सदस्यों को साथ लेके चलेंगे तो और अच्छा समय रहेगा। यदि आप अविवाहित है तो ये समय अनुकूल है निजी संबंध विवाह में परिणत करने के। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का थोड़ा सा सामना करना पड़ सकता है। अपने खान पान पर थोड़ा सा ध्यान दें, सादा भोजन ले, तला भुना बाहर का भोजन ग्रहण न करे तो अच्छा रहेगा। पेट की समस्या सारी समस्याओं की जड़ है, इसलिए इस बात पर आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपका पेट खराब नहीं हो। प्रकृति के अनुरूप दिनचर्या रखें, प्रकृति के विरुद्ध जीवन की जो दिनचर्या है वो आपको नुकसान देगी, इसलिए इससे दूर रहें। क्योंकि मंगल बुध की राशि में है, ऐसी अवस्था में क्या विशेष सावधानी है? सब कुछ सफलता के बावजूद भी मेष राशि वालों को शत्रु षड्यंत्रों से सावधान रहना पड़ेगा। यदि निवेश के बारे में आप मन बना रहे हैं तो अच्छे सलाहकारों की सलाह लें और निवेश सीमित मात्र करें, मोटा निवेश नहीं करें, छोटा मोटा निवेश कर सकते हैं, इस बात का भी ध्यान रखें, बड़ा पूंजी निवेश नहीं करें। अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाएं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि शुक्र और मंगल का ये rashi parivartan कहीं भी आपको लग रहा हो कि छोटी मोटी कोई समस्या, छोटा सा उपाय हर रोज अपने पूजा स्थान में नित्य कर्म न्यू स्नान उपरांत सूर्य उदय से पूर्व शुद्ध गाय के घी का दीपक जलाइए, संकट मोचन हनुमान अष्टक के श्रद्धानुसार पाठ करके देखेगा, अनुकूल फल मिल जाएंगे। मित्रों और साथियों, 6 सितंबर से लेकर लगातार 20 दिन चना और गुड़ श्रद्धानुसार गाय के अप, अपने हाथ से खिलाना बड़ा शुभ बड़ा ही कल्याणकारी रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए मंगल द्वादश और सप्तम भाव का स्वामी होकर पंचम भाव कन्या राशि से गोचर करेगा और शुक्र लगन और छठे भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में छठे भाव से गोचर करेगा। मंगल और शुक्र का आपस में द्वादश संबंध। वृषभ राशि वालों के लिए पंचम और छठे भाव में शुक्र मंगल का द्वादश संबंध गोचर में मनोनुकूल सफलता का संकेत दे रहा है। इसमें बिगड़े हुए काम बनेंगे, अनावश्यक भागदौड़ और फिजूल खर्चे से पीछा छूटेगा। आपको यात्रा और घूमने फिरने का योग भी नजर आ रहा है। व्यवसाय में परिवर्तन करने के लिए समय का थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। इस समय व्यवसाय में परिवर्तन नहीं करें। किसी नए कारोबार में मोटा पैसा न लगाए, अन्यथा नुकसान हो सकता है। साझेदारी के कार्य में अपने पार्टनर से सलाह मशवरा करके आगे बढ़े। थोड़ा सा गुप्त शत्रुओं से सावधान रहे, वो आपको नुकसान पहुंचा दे। बहुत जरूरी है आप सभी अपनी जो योजनाएं, सभी योजनाएं को गुप्त रखें। नौकरी वालों के लिए समय अच्छा मौका दे रहा है, पदोन्नति और प्रमोशन हो सकता है। आप अपना मनोनुकूल स्थानांतरण अपनी सुविधा अनुसार करना चाहते हैं, सफलता मिलेगी। परंतु यदि नई जॉब करना चाहते हैं, जॉब में परिवर्तन करना चाहते हैं, तो इस समय इंतजार करना पड़ेगा। अभी जिस जगह नौकरी कर रहे हैं वहीं करते रहें और उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। थोड़ा खर्चों पर काबू रखें। इस समय शेयर मार्केट, सट्टा, लॉटरी नुकसान का संकेत दे रही। प्रयासों के बावजूद रिश्तों में गलत फहमियां दूर न होने की वजह से मानसिक बेचैनी का संकेत नजर आ रहा है परिवार में। बहुत जरूरी इस समय व्यर्थ के तर्क और वितर्क से बचें। वैवाहिक और पारिवारिक जीवन में अपनी जो भाषा शैली है उसमें शालीनता का परिचय दें। जहां एक और आप पारिवारिक जिम्मेदारी को निभाने के लिए पूर्णता जोर लगा रहे देंगे, वहीं दूसरी ओर पारिवारिक सदस्य और भाई बहनों से भावनात्मक सहयोग नहीं मिलने के कारण मन व्यथित रहेगा। पारिवारिक निजी जीवन में स्वार्थी लोगों की वजह थोड़ी सी परेशानी का संकेत नजर आ रहा है और मित्र स्वार्थी साबित स्वार्थी साबित हो सकते हैं, इस बात पर ध्यान देना। परंतु घर के जो बुजुर्ग लोग हैं वो आपके साथ खड़े रहेंगे। परिवार को लेकर थोड़ा धैर्य और संयम से काम करें तो अच्छा रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर थोड़ी सी ध्यान दें। मौसमी बीमारियों से आप स्वयं सावधान रहें। कोई पुरानी बीमारी है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा दे, इसमें लापरवाही नहीं करें। छोटी बीमारी बड़ा रूप ले सकती है, चिकित्सा में कोई लापरवाही नहीं करे। क्या सावधानी है इन 48 दिनों में? किसी भी प्रकार के विवादों में नहीं पड़े, विवादों से दूर रहना बहुत जरूरी है। व्यवसाय संबंधी कोई बड़ा निर्णय लेने से बचना बहुत जरूरी है। इस समय जंक फूड से आपको नुकसान हो सकता है, स्वास्थ्य को लेकर परेशानी आ सकती है। ध्यान दें, जंक फूड आपको बीमारियों का निमंत्रण आप दे रहे हैं यदि जंक फूड लेंगे तो। निजी संबंधों में जीवन कलहपूर्ण है। निजी संबंधों में पारदर्शिता बहुत जरूरी है। सहकर्मियों की बैकबाइटिंग की वजह से कार्य स्तर पर तनाव भी है, धैर्य से काम करें। क्या उपाय करें? हर रोज घर में पूजा स्थान में घी का दीपक जलाए, मृत्युंजय मंत्र की एक माला और लगातार 20 दिन, 6 सितंबर से लेकर 20 दिन हरा पालक अपने हाथ से गाय को खिलाएगा, कष्ट कम आएगा। नमूना में बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए मंगल ग्यारहवें और छठे भाव का स्वामी होकर चतुर्थ भाव कन्या राशि में गोचर कर रहा है और शुक्र द्वादश और पंचम भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला पंचम भाव से गोचर कर रहा है। मंगल शुक्र का जो द्वादश संबंध है पंचम और चतुर्थ का, चतुर्थ का मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा संकेत दे रहे हैं। मंगल का ये rashi parivartan, शुक्र का ये rashi parivartan कारोबार, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से मिथुन राशि वालों के लिए ठीक रहेगा। कार्य में सफलता मिलेगी, लेकिन धीरे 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 व्यवसाय में वृद्धि होगी और प्रयास सफल होंगे। सहयोगियों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी। कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी।
आर्थिक धन का उसमें मजबूती आएगी। कहीं से अचानक धन प्राप्ति का योग भी है। भाग्य का सितारा चमकेगा। कार्य व्यवसाय में मनोनुकूल लाभ मिलेगा। प्रयत्न करते रहिए, कर्म से भाग्य निर्मित करने में आप सफल होंगे। मनोबल उत्तम बना रहेगा। आय के अतिरिक्त साधन उपलब्ध होंगे और नौकरी करे जातकों के लिए ये समय अनुकूल रहेगा। कार्यक्षेत्र में सहकर्मी और मित्रों का लाभ मिलेगा। साहस और पराक्रम से हर परेशानी को दूर करने में आप सफल रहेंगे। नौकरी में बदलाव का संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक सदस्यों में वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं। संतान पक्ष को लेकर अनावश्यक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। विशेषकर पिता से व्यवहार करते समय मर्यादित बने रहना बहुत जरूरी। अपनी भावना और अपने क्रोध पर काबू रखें। घर में सुखद वातावरण बनाए रखने के लिए किसी भी प्रकार के कठोर निर्णय से बचें। व्यर्थ के वाद विवाद, कानूनी मसले से अपने आप को दूर रखें। पारिवारिक सदस्य की भावनाओं का ख्याल रखें और परिवार साथ किसी लंबी यात्रा पे आप जा रहे हैं तो स्वयं वाहन चला करने जाए, यात्रा में सावधानी अपेक्षित है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan सावधानी का संकेत दे रहा है। इन्फेक्शन को लेकर अच्छा संकेत नहीं है, लापरवाही नहीं करे। हाँ, लेकिन शुक्र जो यहाँ पर है वो लंबी ज्यादा दिन बीमार आपको नहीं रहने देगा, लेकिन कहते नहीं काम के जोश में सेहत को नजरअंदाज नहीं करना है, ये नुकसान आपको हो सकता है। शारीरिक कष्ट के साथ साथ मानसिक कष्टों से भी आपको छुटकारा मिलना कठिन होगा। थोड़ा सा धैर्य और संयम से काम करें। विशेष सावधानी क्या है? माता के साथ मतभेद नहीं हो, इस बात का ख्याल रखें। ये समय भूमि, भवन, वाहन प्राप्ति का संकेत दे रहा है और सपना पूरा भी हो सकता है, लेकिन पूंजी निवेश के लिए लीगल मामलों को देखना बहुत जरूरी है। अपनी कीमती सामान को संभाल कर रखना बहुत जरूरी है। कहीं भी यात्रा में चोरी की संभावना नजर आ रही है। वाहन चलाते समय विशेष सावधानी बरते, दुर्घटना का संकेत है। चौथा मंगल अपने लक्ष्य और अपनी इच्छाओं को पूर्ति का संकेत दे रहा है। इसलिए इस समय एक बात का विशेष ध्यान रखें, परिवार से अनबन नहीं हो, क्योंकि इस समय परिवार का सहयोग चाहिए। पारिवारिक सहयोग आपको सफलता दिलाएगा, इसलिए पारिवारिक लोगों को साथ लेके चलना बहुत जरूरी है। विशेष क्या उपाय है? लगातार श्रद्धानुसार सात दिन साबुत मूंग किसी विधवा स्त्री, किन्नर या गौशाला में दान देने से सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए मंगल दसम और पंचम भाव का स्वामी होकर तीसरे भाव कन्या राशि से गोचर करेगा और शुक्र ग्यारहवें और चौथे भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला से चतुर्थ भाव से गोचर करेगा। कर्क राशि वालों के लिए चतुर्थ और तीसरे भाव में शुक्र का द्विद्वादश संबंध, शुक्र मंगल का ये rashi parivartan इस समय बेहतर समय का संकेत दे रहा है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan कारोबार और नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से ठीक रहेगा। स्वयं को सकारात्मक ऊर्जा से भरा महसूस करेंगे। कारोबारी योजनाओं का लाभ मिलेगा। कारोबार में नई दिशा को गति देने में आप सफलता प्राप्त करेंगे। इच्छा शक्ति का लाभ मिलेगा। व्यवसाय विस्तार का मौका मिलेगा और व्यवसायिक योजना का लाभ भी मिलेगा। व्यापारिक प्रतिस्पर्धा स्पर्धा में पूर्ण सफलता हासिल होगी और मार्केट में आपकी साख बढ़ेगी। चल और अचल संपत्ति का लाभ भी मिलेगा। शुक्र चौथे और ग्यारहवें भाव का स्वामी को चतुर्थ भाव में गोचर करेगा। चौथा भाव सुख समृद्धि और संपत्ति और जमीन जायदाद और वाहन का भाव है, इस मामले में अच्छे संकेत नजर आ रहे। पिछले समय चले आ रहे विवादित मामले मामले सुलझते हुए नजर आएंगे। पारिवारिक सदस्यों का आपके प्रति झुकाव बना रहेगा। दाम्पत्य सुख अच्छा रहेगा। आपसी मतभेद दूर होंगे। यदि किसी कारण से कोई वाद विवाद या कोर्ट केस चल रहा है, उसे निपटाने की कोशिश करें, सफलता मिल जाएगी। संतान सुख में वृद्धि होगी और संतान प्राप्ति का योग भी है। पारिवारिक जीवन की जो समस्या उसे मुक्ति मिलेगी। शुक्र यहाँ आपकी भावनाओं को प्रबल करेगा और मंगल आपके साहस को बढ़ाएगा, तो आपको अपनी भावनाओं को खुलकर अपनों के सामने रखने का मौका मिलेगा और आपके रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी। मंगल का ये राशि परिवर्तन और शुक्र का जो राशि परिवर्तन, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मंगल की छठे भाव पर दृष्टि इस बात का संकेत रही कि बुखार, सर्दी, जुकाम और चेस्ट संबंधी तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है, सावधानी बरतें। बहुत जरूरी इस समय फ्रिज में रखी चीजों से दूर रहना, थोड़ा सा स्वभाव और क्रोध में अंकुश रखें। शारीरिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे, परंतु मानसिक परेशानी आपके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है, इस बात पर भी ध्यान दें। क्या विशेष सावधानी है? इस समय निवेश के सावधानी बरतना बहुत जरूरी। धन निवेश बहुत सावधानी से करेंगे। पूंजी निवेश बिना अपनों की सलाह लिए करना घातक रहेगा। इस दौरान सट्टेबाजी में लगाया गया धन मोटा नुकसान देगा। धन के लेन देन को लेकर यह समय पूर्ण सावधानी का संकेत दे रहा है। यह समय साथियों से टकराव से बचने का भी है। जल्दबाजी से बचे और अपनी ऊर्जा का गलत प्रयोग नहीं करें। क्या उपाय करें? लगातार 20 दिन श्रद्धा अनुसार 100 ग्राम से लेकर 100 किलो जो आपकी श्रद्धा है, सरसों की खली अपने हाथ से गाय को खिलाइए या गौशाला में दान दे दीजिएगा, बहुत सुंदर लाभ मिलेगा आपको। नमो नारायण। और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए मंगल नवम और चतुर्थ भाव का स्वामी होकर दूसरे भाव कन्या राशि से गोचर करेगा और शुक्र दशम और तीसरे भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में तीसरे भाव से गोचर कर रहा है। मंगल और शुक्र का जो संबंध है, द्विद्वादश संबंध, वो तीसरे और दूसरे भाव में है। शुक्र और मंगल का ये राशि परिवर्तन सिंह राशि वालों के लिए ठीक ठाक संकेत दे रहा है। जहां मंगल चौथे और नौवें भाव का स्वामी होकर धन, वाणी और संचित कोष के भाव यानी दूसरे भाव में संचर करना, वहीं शुक्र भाई बहन और शास्त्र पराक्रम और कर्म स्थान का स्वामी होकर तीसरे भाव से गोचर करेगा। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है सिंह राशि वालों के लिए अच्छा संकेत दे रहा है, परंतु कुछ ख्याल भी सिंह राशि वालों को रखना पड़ेगा, कुछ बातों पर ध्यान देना पड़ेगा। मंगल का ये और शुक्र का ये राशि परिवर्तन कारोबार और नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से उत्तम रहेगा। अनावश्यक दिक्कत और परेशानी छुटकारा मिलेगा। शुक्र मंगल का ये राशि परिवर्तन कामकाज और नौकरी में सफलता देगा, आर्थिक पक्ष मजबूत करेगा और सामाजिक सुयश में बढ़ोतरी करेगा। समाज में बीच में आपका प्रभुत्व स्थापित करने में आप समर्थ रहेंगे। पुराना पूंजी निवेश अप्रत्याशित धन लाभ का संकेत दे रहा है, परंतु इस समय शेयर मार्केट सट्टा और किसी को ऋण देना और किसी से ऋण लेना अच्छा संकेत नहीं दे रहा है, इस पर ध्यान देना होगा। यदि आप नौकरी में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, संघर्ष का संकेत नजर आ रहा है। इस समय विरोधी आपको नीचा दिखाने का प्रयास कर सकते हैं, बाधा पहुंचा सकते हैं। बहुत जरूरी इस समय दिमाग को ठंडा रखना।
मंगल शुक्र का ये rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय वातावरण का पूरा श्रेय आपके ऊपर निर्भर है। यदि आपने अपने वाणी में संयम और शालीनता रखी तो दाम्पत्य संबंध में प्रगाढ़ता आएगी, अपनों का प्यार और साथ मिलेगा, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और निजी संबंधों में रोचकता बनी रहेगी। जीवन साथी और संतान पक्ष से आर्थिक लाभ मिलने के संकेत नजर आ रहे हैं। आपसी वैचारिक समरसता के कारण आमोद प्रमोद और खुशी के वातावरण में समय व्यतीत होगा। यदि आपने वाणी पर संयम नहीं रखा तो प्रतिकूल परिणामों का सामना करना पड़ सकता है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ठीक रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी किसी प्रकार की ज्यादा बड़ी समस्या नजर नहीं आ रही, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, लेकिन फिर भी चिकित्सा में कभी लापरवाही नहीं करें। जिस तरह का वातावरण है, कोई भी छोटी मोटी बात हो तुरंत चिकित्सा का सहारा लें। विशेष सावधानी क्या बरतें, स्वभाव में नरमी बना के रखें। दूसरों पर हावी होने की प्रवृत्ति पारिवारिक रिश्ते खराब कर सकती। व्यर्थ की चीजों में खर्च मुसीबत में डाल सकता है, व्यर्थ की चीजों पर खर्च नहीं करें। विशेष रूप से नौकरी करने वाले लोगों के लिए इसे पूर्ण सावधानी का संकेत है। दिमाग को ठंडा रखें, बहसबाजी से बचें। उच्च अधिकारियों के प्रति लॉयल रहना बहुत जरूरी है और दोस्तों और करीबियों से व्यवहार करते समय शालीनता का परिचय दीजिए। क्या उपाय करें, क्या उपाय करें? तो सरदाना चार चावल और सफेद वस्त्र गरीब को दान देके देखिएगा, कष्ट कम आएगा। और यदि सुबह शाम गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र का पाठ घर में करते हैं तो दारिद्र्य दूर हो जाएगा। नमूने बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए मंगल अष्टम और तीसरे भाव का स्वामी होकर लगन भाव कन्या राशि से गोचर कर रहा है और शुक्र नवम और दूसरे भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में द्वितीय भाव से गोचर कर रहा है। मंगल और शुक्र का ये आपसी जो संबंध है, लगन और दूसरे भाव का शुक्र मंगल का संबंध कन्या राशि वालों के शुभ फलों का संकेत नहीं दे रहा है। तीसरे और आठवें भाव का मंगल आपके स्वभाव में अचानक आक्रामकता में वृद्धि करेगा। आपके अपने आक्रमण स्वभाव के कारण अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पीछे से चले आ रही परेशानियां अभी भी आपको थोड़ा व्यथित कर सकती। व्यवसाय में अपनों और सहयोगों का पूर्ण सहयोग नहीं मिलने के कारण लाभ के लिए कठिन संघर्ष करना पड़ेगा। परंतु शुक्र धन भाव और भाग्य भाव का स्वामी होकर दूसरे भाव गोचर कर रहा है। अपनों के सहयोग से आपको कामकाज में राहत मिलेगी। कुछ ऐसे मित्र, पुराने मित्र या कोई ऐसा रिश्तेदार जो आपसे प्यार करता वो आपको सपोर्ट करेगा और आपको राहत जरूर मिलेगी। पारिवारिक सदस्यों और उच्च अधिकारियों का सहयोग भी आपके लिए आर्थिक स्थिति दृष्टिकोण से ठीक रहेगा। रुका हुआ धन मिल सकता है। इसमें पुराने मित्रों का मिलन आपके लिए व्यवसाय और नौकरी में अच्छा संकेत दे रहा है। उनके सहयोग से नौकरी के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। परंतु फिर भी बैठे बैठाए किसी से दुश्मनी मोल न लें, बिना वजह के टकराव से बचे, बड़ा पूंजी निवेश से बचे, नुकसान हो सकता है और सही कार्य योजना बनाकर आगे बढ़े। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण से तो ठीक रहेगा, परंतु अपने स्वभाव में कठोरता पर नियंत्रण करना होगा। जीवन साथी से विनम्रता से पेश आई, अपने क्रोध पर काबू रखे, क्योंकि आपका अत्यधिक क्रोध दाम्पत्य संबंधों में दूरियां उत्पन्न कर सकता है।
घर परिवार, मित्र, भाई बहन का सहयोग मिलेगा। घर में प्रेम का माहौल रहेगा। छोटी मोटी यात्रा का संकेत भी है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ठीक ठाक संकेत दे रहा है। फिर भी दैनिक दिनचर्या नियमित रखना अति आवश्यक होगा। अनियमित खान पान और अनियमित दिनचर्या शारीरिक कष्ट की संभावना का संकेत दे रही है। सही भोजन, सही नींद, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। विशेष क्या सावधानी, उन महिलाओं को जो गर्भवती हैं उन्हें इस समय विश्राम करना चाहिए और चिकित्सा में लापरवाही नहीं करना चाहिए। दोस्तों और करीबियों से रिश्ते खराब नहीं हो, इस बात पर ध्यान देना चाहिए। प्रतिद्वंदियों पर विश्वास नहीं करें। नशा करके वाहन नहीं चलाए। जोखिम भरे कामों से दूर रहें। कोई भी व्यवसायिक निर्णय जल्दबाजी में नहीं लें। प्रतिस्पर्धा की भावना को अधिक हावी नहीं होने दे, ये बहुत जरूरी है। समाधान क्या है? श्रद्धानुसार साबुत हरे मूंग लगातार सात दिन अपने हाथ से गाय को खिलाइए या किसी विधवा स्त्री को दान में दीजिएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमूना में बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए मंगल सप्तम और दूसरे भाव का स्वामी होकर कन्या राशि से गोचर कर रहा है द्वादश भाव में, और शुक्र अष्टम और लगन भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में लगन भाव से गोचर कर रहा है। तुला राशि वालों के लिए लगन और द्वादश भाव में शुक्र मंगल का द्वादश द्वादश संबंध संकेत अच्छा नहीं दे रहा है। जहां एक और शुक्र आपके अंदर सकारात्मक सोच को पैदा करेगा, घर परिवार के वातावरण को ठीक करेगा, आपके आत्मविश्वास और मनोबल को बढ़ाएगा, कामकाज के लेकर आपके अंदर एक ललक पैदा करेगा, उसका कुछ लाभ भी आपको मिलेगा। लेकिन वहीं दूसरी ओर मंगल इस समय अनावश्यक पैसों की बर्बादी का संकेत दे रहा है। स्वभाव में तलखी नुकसान देगी और स्वभाव की तलखी की वजह व्यवसाय और नौकरी के रिश्तों में प्रतिकूलता का संकेत मिल रहा है। व्यवसाय को लेकर मार्केट में रिश्ते आपके खराब होने का संकेत भी दे रहे हैं, सावधानी अपेक्षित है। आप नौकरी में तो उच्च अधिकारी और शास्त्रियों के रिश्तों में प्रतिकूलता का संकेत नजर आ रहा है। बॉस आपसे अप्रसन्न रह सकते हैं, प्रतिकूल स्थान परिवर्तन हो सकता है। इस समय कार्यस्थल पर संयम और धैर्य से काम करना बहुत जरूरी है। जल्दबाजी बचना बहुत जरूरी, मौन रहना बहुत जरूरी और अधिकारियों को सामने जवाब नहीं तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि ये समय आपके मान सम्मान में कमी का संकेत नजर आ रहा है। साझेदारी के काम में आपसी विचार विमर्श करके कोई फैसला ले, ऐसा करने से आपको कुछ धन की प्राप्ति अवश्य होगी। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण से और सामाजिक दृष्टिकोण से शुभ परिणाम का संकेत दे रहा है। दाम्पत्य सुख अच्छा रहेगा, आपसी मतभेद दूर होगा, परंतु अपने विचार दूसरों पर लादने की प्रवृत्ति पर लोग लगाना बहुत जरूरी, इस पर रोक नहीं लगाएंगे तो नुकसान हो जाएगा। जीवन साथी की भावनाओं का ध्यान रखें, अन्यथा निजी संबंधों में खटास की संभावना भी है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रहा है। स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा सा सावधानी रखनी पड़ेगी। पीठ और पेट को लेकर सावधानी अपेक्षित है। छोटी मोटी चोट भी लग सकती है, इसलिए सावधानी से वाहन चलाए, लापरवाही नहीं करें। लंबी यात्राओं से बचे, दुर्घटना की संभावना है। वाहन चलाकर नहीं जाए अच्छा रहेगा।
विशेष सावधानी का निजी संबंध वैवाहिक जीवन में कलह का संकेत दे रहे हैं, लापरवाही नहीं करें। इसमें वाद विवाद और तर्क वितर्क आपके लिए नुकसानदायक रहेंगे। आक्रमक स्वभाव से बचना बहुत जरूरी है। बड़ा पूंजी निवेश करने से पहले बड़े बुजुर्गों की सलाह ले लें और अत्यधिक खरीदारी से बचना भी बहुत जरूरी है। क्या उपाय करें? श्रद्धानुसार ज्वार गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को लगातार ग्यारह दिन दान दीजिएगा। छह तारीख से लेकर लगातार ग्यारह तक आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। या गौशाला में दान दीजिएगा, सारे कष्ट मिटेंगे आपके नमूना। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए मंगल छठे और लगन भाव का स्वामी होकर एकादश भाव कन्या राशि से गोचर करेगा। ग्यारहवें भाव में कन्या राशि और शुक्र सप्तम और द्वादश भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला बारहवें भाव से गोचर कर रहा है। मंगल और शुक्र का जो आपसी संबंध है, द्विद्वादश संबंध वो द्वादश और एकादश भाव में है। वृश्चिक राशि वालों के लिए शुक्र मंगल का ये rashi parivartan मनोगुण लाभ और बेहतर परिणामों का संकेत दे रहा है। शुक्र मंगल का ये राशि पर कारोबार, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा। अपनी क्षमता और सामर्थ्य दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। कारोबार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, बिगड़े कार्य में सुधार होगा। लेन देन के मसले हल होंगे। पिछले कई समय से रुकी हुई कारोबारी योजनाओं का पूरा करने के लिए अनुकूल समय, काफी लंबे समय से काफी लंबे समय से रुके कार्य इस अवधि में पूरे होंगे। जो लोग इस अवधि में ऋण या बैंक लोन लेने की सोच रहे हैं, उनके लिए इस अवधि में सहजता से लोन की प्राप्ति हो सकती। शत्रु पक्ष पर विजय मिलेगी, शत्रु षड्यंत्र से पीछा छूटेगा, नौकरी के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, भाग्य आपके पक्ष में कवर ले रहा है, रोजगार के एक से अधिक साधन उपलब्ध होंगे और नए कार्य व्यवसाय में पूंजी निवेश भी लाभ देगा। शुक्र मंगल का ये राशि पर पारिवारिक दृष्टिकोण से अनुकूल रहेगा, परंतु आपको अपने स्वभाव में विनम्रता लानी पड़ेगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा, आपसी मेलजोल में वृद्धि होगी, दाम्पत्य संबंधों में मधुरता आएगी, ससुराल पक्ष से अनुकूल संबंध बनेंगे, परंतु शुक्र मंगल का ये rashi parivartan स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ये संकेत दे रहा है कि नींद पर ध्यान देना होगा। आलस्य और प्रमाद को अपने पर हावी नहीं होने दे। Early to bed and early to rise, इसको फॉलो करना बहुत जरूरी है। विशेष सावधानी, क्रोध की अधिकता से बचना चाहिए, कम क्रोध करें। दूसरों से अच्छा व्यवहार मिले इसके लिए जरूरी कि आप भी उनके साथ अच्छा व्यवहार करें। अत्यधिक खर्चे से बचें। सोसोबाजी में धन के अपव्यय का संकेत नजर आ रहा है, इससे बचना बहुत जरूरी। अपनी क्षमता से ज्यादा खर्च आपको मुसीबत में डाल सकता है। क्या उपाय करें? सरदार साबुत मसूर लगातार सात दिन या ग्यारह दिन या बीस दिन सफाई कर्मचारी को दान में, और आप सफाई कर्मचारी तो मंदिर में दान दे देना। नमना बात करते हैं धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए मंगल पंचम और द्वादश भाव का स्वामी होकर दसम भाव कन्या राशि से गोचर करेगा और शुक्र छठे और ग्यारह भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में ग्यारह भाव से गोचर कर रहा है। मंगल और शुक्र का ये द्विद्वादश संबंध ग्यारहवें और दसवें भाव में हो रहा है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan धनु राशि वालों के लिए मनोनुकूल लाभ और बेहतर परिणामों का संकेत दे रहा है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan व्यवसाय में मनोनुकूल परिवर्तन करने का भी संकेत दे रहा है। विस्तार भी आप कर सकते हैं।
इस दौरान किया गया पूंजी निवेश लाभकारी रहेगा। हालांकि इस समय आपको कड़ी मेहनत और संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन कारोबार के दृष्टिकोण समय अनुकूल है और कारोबार में मेहनत और परिश्रम का पूरा लाभ मिलेगा। इस समय कारोबार में किसी का सहयोग आपकी किस्मत को बदल देगा। नौकरी से जुड़े लोगों के लिए इस समय मनोकूल सफलताओं का संकेत दे रहा है। मेहनत के अनुरूप धन लाभ होगा। सहकर्मी और बॉस बॉस से अनुकूल व्यवहार की प्राप्ति होगी और कार्यस्थल पर उच्च अधिकारियों से आपकी कार्य कुशलता का पुरस्कार आपको जरूर मिलेगा। समाज के प्रबुद्ध लोगों के साथ संपर्क सूत्रों में वृद्धि होगी। आपकी महत्वाकांक्षाएं पूरी होगी। स्वास्थ्य और पराक्रम का पूरा लाभ आपको मिलेगा। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण से अनुकूलता का संकेत है, बट थोड़ा सा विनम्र स्वभाव रखेंगे तो सभी पारिवारिक सदस्य आपके साथ खड़े रहेंगे। परिवार के अनावश्यक कलह और झंझट से छुटकारा मिलेगा। फिर भी पारिवारिक जीवन में सफलता के लिए निजी स्वार्थ का त्याग करना बहुत जरूरी होगा। पारिवारिक सदस्यों को साथ लेके चलें। शुक्र मंगल का rashi parivartan स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ठीक ठाक है, परंतु गहरी सोच और मानसिक चिंता को आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। शारीरिक क्षमता के अनुसार कार्य करेंगे तो अच्छा रहेगा। विशेष सावधानी, नकारात्मक विचारों से अपने आप को दूर रखें। बिना कारण बातों को नहीं बढ़ाए, विवादों को शांत करने की कोशिश करें, अन्यथा छोटी छोटी बातें बड़ा विवाद ले सकती है। क्रोध में आकर कोई निर्णय न लें। पारिवारिक सदस्यों से मर्यादित आचरण करें और वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। इन बातों पर ध्यान देना बहुत जरूरी। क्या उपाय करें जिससे आपको कष्ट नहीं आए? लगातार ग्यारह दिन प्रातःकाल सूर्योदय के बाद श्रद्धानुसार पके हुए पपीते छील कर गाय को अपने हाथ से खिला दीजिएगा, सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमनानु बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए मंगल चौथे और ग्यारहवें भाव का स्वामी होकर नवम भाव कन्या राशि में गोचर कर रहा है। इसमें शुक्र पंचम और दसम भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में दसम भाव से गोचर कर रहा है। मंगल और शुक्र का ये द्वादश संबंध दसम और नवम भाव में हो रहा है और शुक्र मंगल का ये rashi parivartan मकर राशि वालों के लिए मनोनुकूल लाभ और बेहतर परिणामों का संकेत दे रहा है। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan कारोबार में, नौकरी में, व्यवसाय में, आर्थिक परिस्थितियों में सुधार लाएगा। व्यवसाय नौकरी में पूर्ण सफलता मिलेगी। हालांकि कार्यभार ज्यादा है, बोझ ज्यादा रहेगा। पिछली वित्तीय समस्याओं का बोझ मन को व्यथित जरूर करेगा, लेकिन इस समय आपके कारोबारी परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेगी और स्वास्थ्य और पराक्रम में वृद्धि होगी, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। व्यवसायिक निर्णयों में अपनी करीबी व्यक्तियों की सलाह अवश्य लें। मनोनुकूल आत्मविश्वास की वजह से अनावश्यक कारोबारी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, परंतु आपके विरोधी और प्रतिद्वंदी आपको इस समय परेशान कर सकते हैं। वे आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में कमी करने का पूर्ण प्रयास करेंगे, सावधान रहे। नौकरी वालों के लिए ये समय संयम और धैर्य से काम करने का है। अतिरिक्त जिम्मेदारी का बोझ बढ़ेगा। सहकर्मियों के सहयोग का लाभ उठाने के लिए थोड़ा सा विनम्र रहिए। कार्यस्थल पर अनावश्यक समस्याएं मन को परेशान कर सकती। अपनी कार्यशैली पर पूर्ण ध्यान दें और गलत कार्यों से बचें। लोगों को मौका नहीं दे अंगुली उठाने का। शुक्र मंगल का rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण से उठापटक का संकेत दे रहा है। पारिवारिक सदस्यों के साथ अनबन की संभावना, इस बात पे गौर करना होगा। आप पारिवारिक सदस्यों की कार्यशैली की वजह से थोड़ा सा व्यथित रहेंगे। दूसरों पर अपने विचार नहीं लादे, कठोर व्यवहार से बचे, अन्यथा दाम्पत्य संबंधों में खटास आ सकती है।
इस समय कुछ पुराने शांत हो चुके मुद्दे दोबारा तोल पकड़ सकते हैं, इसलिए शांत हो चुके मसलों को पुनः उठाने की भूल नहीं करें। जीवन साथी से संभल कर व्यवहार करें। अपनी गलतियां दूसरों पर डालने से कोई समाधान नहीं हासिल होगा। अपनी गलतियों पर थोड़ा सा स्वावलोकन करें। शुक्र मंगल का ये राशि पर स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा संकेत नहीं दे रहा है। मन को मजबूत रखें, सकारात्मक सोच रखें। आपकी गहरी और नेगेटिव सोच आपको स्वास्थ्य को लेकर परेशानी दे सकती है, इससे आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। विशेष सावधानी, नीति नियम सिद्धांतों का उल्लंघन नहीं करें। अपना दृष्टिकोण सही रखें, अपने क्रोध पर काबू रखें। इस बात का ध्यान रखें कि बिना गुस्सा किए आप अपनी भावनाओं को व्यक्त कर सकें। आपके साथी आपको दिल को दुखा सकते हैं, उनकी बातों को दिल से नहीं लगाए। इस समय मानसिक शांति के भंग होने का पूर्ण संकेत दे रहा, धैर्य और संयम से काम करिएगा। क्या उपाय करें? तो किसी भी समस्या का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से निकालिए और निराशा और अवसाद को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा। सदानुसार साबुत उड़द लगातार ग्यारह दिन अपने ऊपर से सात बार उठाकर गाय को खिला दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमूना बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए मंगल तीसरे और दसम भाव का स्वामी होकर अष्टम भाव कन्या राशि से गोचर करेगा। इसके साथ शुक्र चतुर्थ और नवम भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में नवम भाव से गोचर करेगा। मंगल और शुक्र का द्विद्वादश संबंध नवम और अष्टम भाव से है। शुक्र और मंगल का ये राशि परिवर्तन कुंभ राशि वालों के लिए मनोनुकूल भाग्य परिवर्तन का अवसर देगा। कार्य की सराहना होगी, मेहनत, भागदौड़, प्रयास अपना रंग जरूर दिखाएगा। समाज में सुयश बढ़ेगा और पराक्रम में वृद्धि होगी। सभी रुके हुए कार्य पूरे होंगे और समाज में आपका मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। रुका हुआ धन मिलेगा। सरकार के संबंधित जितने भी समस्या उसका निवारण होगा। कारोबार में लाभ प्राप्ति के स्रोत बढ़ेंगे। जमीन जायदाद के मामलों में विशेष लाभ मिलेगा और जमीन खरीदने और बेचने के कारोबार में सफलता मिलेगी। कैरियर के अनुसार मनोनुकूल सफलता का संकेत नजर आ रहा है। कैरियर में अनुकूलता आएगी, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, बॉस के साथ काम करने का अवसर मिलेगा और संबंध अच्छे रहेंगे। मनोवांछित सफलता मन को प्रसन्नता देगी, मनोनुकूल सफलताएं प्राप्त होगी। मंगल का ये राशि पारिवारिक दृष्टिकोण से अच्छा संकेत रहे। दाम्पत्य सुख अच्छा रहेगा, पति पत्नी का आपसी प्रेम ठीक रहेगा। अपनी बातों को जीवन साथी से स्पष्ट शेयर करना बहुत जरूरी है, ट्रांसफर रहना बहुत जरूरी है, नहीं तो परेशानी है। शादी संबंधी कार्यों को करने का प्रयत्न करें। कोई रिश्ता बनने जाए, थोड़ी सी भाग दौड़ कर रिश्ता जरूर बनेगा। संतान का सुख अवश्य मिलेगा। संतान के रूप के कार्य इस महीने पूरे जरूर होंगे और मनन को सफलता मिलेगी। मंगल का ये राशि परिवर्तन स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से सामान्य रहेगा, परंतु आप खिलाड़ी है तो इस समय आपको आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी, चोट लगने की संभावना। वाहन सावधानी चलाएं, नशा करके वाहन नहीं चलाएं। कोई भी इन्फेक्शन हो तुरंत चिकित्सा पर ध्यान दीजिए, बहुत जरूरी। और खान पान में भी ध्यान दीजिए, नींद पर पूरा ध्यान दीजिए। सुबह सुबह थोड़ा सा प्राणायाम जरूर करिएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। और सात्विक भोजन करिए। नमनायन और बात करते हैं विशेष सावधानी।
विशेष सावधानी आपके लिए, कार्य और अपनी जिम्मेदारियों के प्रति लापरवाही नहीं बरतें। पुरानी कोई बीमारी है तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरतें। धैर्य और संयम से काम करें। आपकी हठधर्मिता इस समय आपको मोटा नुकसान दे सकती और जीवन में अनुशासन को प्राथमिकता देना बहुत जरूरी है। क्या समाधान है? सरसों का तेल श्रद्धा अनुसार गौशाला में दान देके देखिएगा, सारे कस्टमर। ये छोटा सा उपाय लेकिन अद्भुत उपाय है आपके लिए। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वाले को मंगल दूसरे और नौवें भाव का स्वामी होकर सप्तम भाव कन्या राशि से गोचर करेगा। इसके साथ शुक्र तीसरे और अष्टम भाव का स्वामी होकर स्वराशि तुला में अष्टम भाव में गोचर कर रहा है। मंगल शुक्र का आपस में द्विद्वादश संबंध अष्टम और सप्तम भाव में। शुक्र मंगल की rashi parivartan से मीन राशि वालों के लिए मनोनुकूल भाग्य परिवर्तन का अवसर प्राप्त होगा। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan आपको अपने व्यवसाय और अपने कामकाज में सफलता तो देगा, लेकिन कठिन परिश्रम कराएगा। मन के अनुसार सफलता नहीं मिलेगी, लेकिन लाभ तो देगा। कार्य में अनावश्यक विघ्न बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है और आय के साधनों में रुकावट आ सकती है। खर्चों पर काबू रखना बहुत जरूरी है। इस समय आय और व्यय के बीच में सही तालमेल बिठाकर चलना जरूरी जरूरी होगा, अन्यथा कर्जा लेना पड़ सकता है। वैसे प्रतिष्ठित व्यक्तियों के संपर्क सूत्रों और पुराने मित्रों की वजह से कारोबार में गुजारा लायक धन की प्राप्ति होगी। कारोबारी समस्या में राहत मिलेगी और शत्रु संबंधी मसले हल होंगे। फिर भी शत्रु षड्यंत्र से सावधान रहें। अत्यधिक आक्रामकता से नुकसान की संभावनाएं, आक्रामक कम रहें। नौकरी करने वालों के लिए समय अच्छा रहेगा, किसी प्रकार कोई विशेष परेशानी नहीं आएगी। हाँ, अपनी व्यवहार की कठोरता पर काबू अवश्य रखें, अन्यथा सहकर्मियों से विवाद संभव है। यदि आप नौकरी में हैं, स्थानांतरण करना चाहते हैं तो समय ठीक नहीं है, अभी नहीं करें। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan पारिवारिक दृष्टिकोण समय संतुलित रहेगा। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग मिलेगा। वयोवृद्ध सदस्य आपके साथ खड़े रहेंगे। वयोवृद्ध सदस्यों के सहयोग से आर्थिक मसले हल होंगे, परंतु पारिवारिक समस्याओं को निपटाने के किसी तीसरे का आपके जीवन में प्रवेश नुकसानदायक रहेगा। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद न हो, इस बात पर आपको ध्यान देना होगा। शुक्र मंगल का ये rashi parivartan स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ठीक ठाक रहेगा। दैनिक दिनचर्या को नियमित रखना बहुत जरूरी है। सात्विक भोजन को प्राथमिकता दें, पानी का अधिक सेवन करें और मसालेदार भोजन से परहेज करें। पेट संबंधी परेशानी नहीं हो, इस बात पर ध्यान देना होगा। विशेष सावधानी क्या है? कार्यस्थल पर सहकर्मियों के साथ काम काज में बिना वजह मीन मेक नहीं निकालिए। जो लोग आपके साथ काम करें उनके कामों में मीन मेक नहीं निकालें। पारिवारिक पैतृक संपत्ति के मसलों को टालने का इसमें प्रयास करिएगा। व्यर्थ के विवादों में नहीं पड़े और व्यवसायिक कार्यों में जल्दबाजी से बचे और अपने दृष्टिकोण को समाप्त सकारात्मक रखेंगे तो अच्छा रहेगा। नमो नारायण। क्या विशेष सावधानियां हैं, इस पर बात करूंगा। विशेष सावधानियों पर थोड़ा सा ध्यान दे देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दी स्वभाव नहीं रखें, बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करें। इस समय न उधार धन दे न उधार धन लें। वैवाहिक मर्यादाओं का पालन करें और अपने चरित्र को अच्छा रखेंगे तो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। इस बात को विशेष ध्यान, क्या समाधान करें।
श्रद्धानुसार चने की दाल गुरुवार के दिन किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का शुक्र मंगल का राशि परिवर्तन का बारह राशियों पर प्रभाव। अपना अनुभव, मेरा अनुभव, कोई दबाव नहीं, कोई तर्क नहीं, कोई विवाद नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे।
चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा पे ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा करूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।